Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Bijali vibhag bharti 2022 का notification, जिसमें कि वेरियस पोस्ट वैकेंसीज हैं एंड परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहेगी। सैलरी आप यहाँ पर जो देख रहे हैं ये इनिशियल सैलरी रहेगी, स्टार्टिंग सैलरी, क्योंकि वेरियस पोस्ट वैकेंसीज हैं तो इसमें जो लोअर पोस्ट रहेगी उसके लिए सत्ताईस हज़ार दो सौ है। इसके अलावा जो अदर पोस्ट हैं उनके लिए सैलरी आपको तीस हज़ार, पैंतीस या चालीस हज़ार तक रहेगी, पचास हज़ार। हम notification में क्लियर करेंगे according to post. Male and female दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, so both are eligible. And अगर एज यहाँ पर आप देख रहे हैं मिनिमम एज 18 ईयर है एंड मैक्सिमम 40 ईयर है। सो, यहाँ पर जो कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे 12th pass candidate भी इस वैकेंसी के लिए इन यहाँ पर जो पोस्ट रखी गई है उसमें 12th pass candidate भी अप्लाई कर सकेंगे, ग्रेजुएट कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकेंगे। ओके, सो चलिए हम इसका notification क्लियर कर लेते हैं। अभी इसके ऑनलाइन application start नहीं हुए हैं, अभी फेब में ही इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो स्टार्ट होने वाले हैं। सो चलिए हम इसका notification देखते हैं और अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो आप भी एक बार इसका डिटेल notification चेक कीजिएगा। सो ये यहाँ पर आप notification देख रहे हैं, ये जो notification है इसके पहले ये वैकेंसीज आई हुई थी एक महीने पहले लगभग। इसकी जो last date थी वो फेब में ही थी, जिस पर मैंने वीडियो भी अपलोड किया था, पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कवर किया था। लेकिन अब इसमें ये जो notification है ये इसमें संशोधन किया गया है और इसमें कुछ चेंजिंग की गई है, जैसे कि एप्लीकेशन जो स्टार्टिंग डेट और last date थी इसकी फेब में थी, तो अब इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट बढ़ गई है। अभी आप इसके 21 फरवरी से I think इसमें अप्लाई कर सकेंगे। हम आगे notification में क्लियर कर लेंगे। ओके, सो इसमें अगर हम देखें पोस्ट, तो असिस्टेंट अकाउंटेंट की पोस्ट थी, जिसमें आप यहाँ पर देख रहे हैं वर्तमान स्तंभ वन एंड संशोधित किया गया है। तो यहाँ पर bachelor degree in commerce from a university deemed university established by act of central government of any state government. So all India से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Bachelor degree in commerce from, so इसमें कॉमर्स से अगर आपने किया हुआ है, वैसे मैं आपको बता दूं ये जो वैकेंसी है उत्तर प्रदेश स्टेट से ये वैकेंसी है। केमिस्ट ग्रेड सेकंड के लिए अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपने वीडियो देखा होगा जिस पर मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया था एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर के। केमिस्ट ग्रेड सेकंड के लिए पोस्ट कोड सिक्स, एमएससी डिग्री अगर आपने केमिस्ट्री में की हुई है, university established by law in UP और फ्रॉम एनी अदर यूनिवर्सिटी, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट की जो पोस्ट है इसके लिए 12th pass candidate अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने 12th कंप्लीट किया है केमिस्ट्री सब्जेक्ट से, देन आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यूपी बोर्ड से अगर आपने किया है, कम से कम आप सेकंड डिवीजन से पास हुए हों। ओके, एंड या फिर आपने graduation किया हो केमिस्ट्री से, एज अ सब्जेक्ट आपका रहा हो केमिस्ट्री, आपने डिग्री ली हुई हो, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन शुल्क के बारे में हम जिसका जो पहले जो notification आया था हम उसमें क्लियर कर लेंगे, आपको बता दूंगी। फिर भी वीडियो लिंक भी मैं आपको दे दूंगी, उस वीडियो को भी आप विजिट कर सकते हैं एंड स्क्रीन पर मेंशन करूंगी। यहाँ पर आप ये डेट देख रहे हैं ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रारंभ करने की तिथि, पहले जो डेट थी वो 28 जनवरी से इसके ऑनलाइन application start हुए थे, लेकिन यहाँ पर अब इसकी जो विस्तारित तिथि है एक्सटेंड कर दी गई है। 21 फरवरी 2022 से अब ये फिर से ऑनलाइन एप्लीकेशन होंगे इसमें। एंड जो last date थी 27 फरवरी 2022, जिसको कि 21 मार्च 2022 कर दिया गया है। आवेदन शुल्क जमा करने की last date 1 मार्च थी, जिसको कि 22 मार्च कर दी गई है। सो ये यहाँ पर अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया था या आपने वो वीडियो नहीं देखा था और अप्लाई नहीं कर सके और आप इसकी जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उसको फुलफिल करते हैं तो 21 फरवरी से इसके ऑनलाइन application start होंगे। ये आप डेट यहाँ पर देख रहे हैं। ओके, चलिए अब मैं इसका जो notification है वो आपको मैं दिखा देती हूँ। सो ये देखिए, ये रहा वो notification, विज्ञापन संख्या U forty four U P R V U S S दो हज़ार इक्कीस। ये notification भारतीय नागरिकों से आवेदन आमंत्रित किए गए ऑनलाइन आवेदन। एंड यहाँ पर पोस्ट वाइज आप देख रहे हैं टोटल कितनी वैकेंसी है, कैटेगरीज वाइज भी दिया गया है। एंड सैलरी यहाँ पर देखेंगे तो अवर अभियंता जो प्रशिक्षु है उसके लिए जो सैलरी है लेवल सेवन से चवालीस हज़ार नौ सौ रहेगा। सहायक लेखाकार के लिए उनतीस हज़ार आठ सौ, सहायक ग्रेड थर्ड के सेकंड के लिए छत्तीस हज़ार, लैब असिस्टेंट के लिए सत्ताईस हज़ार दो सौ रहेगा। इसके अलावा जो भी अलाउंसेस हैं उसमें यूपी गवर्नमेंट के थ्रू रहेंगे। एसेंशियल क्वालिफिकेशन हमने उसमें कवर कर लिया है, क्या आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें रिक्वायर्ड है। एज लिमिट है अठारह से चालीस साल। लैब असिस्टेंट पोस्ट के लिए 18 साल, क्योंकि इसमें 12th पास मांगा गया है, सो 18 साल अगर आपने कंप्लीट किया है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड अदर जो पोस्ट है उनके लिए 21 से 40 साल रखी गई है। और साथ में जो अवर अभियंता प्रशिक्षु विद्युत यांत्रिक पद, ये लेकिन जो नई जो अपडेट आया हुआ है उसमें ये पोस्ट शो नहीं है। ओके, सो इसमें आप देख लीजिएगा। एप्लीकेशन फ़ीस भी मैं यहाँ पर आपको बता दूं तो अवर अभियंता या सहायक लेखाकार रसायनज्ञ ग्रेड सेकंड लैब असिस्टेंट के लिए जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो है 826। एंड इसके अलावा जो अनुसूचित जाति जनजाति श्रेणी उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं और वो भी तो 826 है। इसके अलावा जो अदर श्रेणी है, अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 1180 रहेगी। एंड केवल अवर अभियंता के लिए है बारह रुपये। सो ये इसमें से हटा दिया गया है, आप फिर भी एक बार चेक कर लीजिएगा, जो अपडेट आया हुआ है उसमें ये नहीं दिया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस इसमें डिटेल में दिया गया है, जिसको कि मैं अपने फर्स्ट वीडियो में कवर कर चुकी हूँ। सो आप उस वीडियो को विजिट कर लीजिएगा, मैं एंड स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी या फिर लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, तो वहाँ से भी ये डिटेल notification चेक कर सकते हैं। ओके, सो अभी तक अगर आप, अगर आप अप्लाई नहीं कर सके हैं तो अभी आपके पास टाइम है, फिर से इसके ऑनलाइन application start है, आप इसमें ज़रूर अप्लाई कीजिए अगर इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। Thank you.